आधर्णिय सभापती जी पुरा विश्व अनेग चुनावतियों से जूज रहा है शाहिदी किसी ने सोचा होगा कि मानवजाग को ऐसे कठीन दोर से गुजनना पनेगा ऐसी चुनावतियों के बीच इस दसक के प्राणव में ही हमारे आधर्णिय राश्पती जी ने जो संयुक्त सदन में अपना उद्वहदन दिया वह अपने आत्म में इस चनावतियों वह रे विश्व में एक नई आशा जगाने वाला नया उमंग पैदा करने वाला और नया आत्म विश्वास पैदा करने वाला राश्ट्पती जी का उद्भधन रहा आत्म निर्भर भारत की रहा दिखाने वाला और इस दसक के लिए एक मार्ग प्रसस्त करने वाला राश्ट्पती जी का उद्भधन रहा अधर्णिय स्भापती जी मैं राश्ट पती जी का तहरे दिल से आभार व्यक्त करने के लिए आज आप सब के बीच खड़ा राश्ट सभा में करीब 13-14 घंटे तक 50 से अधिक मान्य सदस्यों ने अपने विचार रखे बहुमुल्य विचार रखे अनेक पहलूओं पर विचार रखे और इसलिए मैं सभी आदर्णिय सदस्यों का रदय पुर्वक आभार भी व्यक्त करता है इस चर्चा को सम्रद्द बनाने के लिए अच्छा होता कि राश्पती जी का भाशन सुनने के लिए भी सब होते तो लोगतंत्र की गरिमा और बढ़ जाती और हम सब को कभी गिलान सिक्वा न रहता कि हमने राश्पती जी का भाशन सुना नहीं था लेकिन राश्पती जी के भाशन की ताकत इतनी थी कि न सुनने के बावजुद भी बहुत कुछ बोल पाए यह अपने आप में उस भाशन की ताकत थी उन विचारों की ताकत थी उन आदर्शों की ताकत थी कि जिसके कारण न सुनने के बाद भी बात पहुँच गई और इसलिए मैं समत्ता हूँ इस भाशन का मुल्ड़ अनेक गुना अवत है आदर्शों सुनावती जी जैसे मैंना कहा अनेक चुनावतियों के बीच राश्पती जी का इस दसक का प्रतम भाशन हुआ लेकिन ये भी सही है कि जारे पूरे विश्व पटल के दरब देखते हैं भारत की युवा मन को देखते हैं तो ऐसा लगता है कि आज भारत सच्चे अर्थ में एक आउसरों की भूमी है अनेक आउसर हमारा इंतजार कर रहे हैं और इसलिए जो देख युवा हो जो देख उत्सा से भरा हुआ हो जो देख अनेक सपनों को लेकर के संकल्प के साथ सिद्धी को प्राप्त करने के लिए प्रयासरत हो वो देख इन आउसरों को कभी जाने नहीं दे सकता हम सब के लिए यह भी एक अउसर है कि हम आजहादी के 75 वर्ष में प्रवेश कर रहे हैं यह अपने आप में एक प्रेरक अउसर है हम जहां भी हो जिस रूप में हो माभारती के संतान के रूप में इस आजहादी के 75 वे पर्व को हमने प्रेणा का पर्व मनाना चाहिए देश को आने वाले वर्षों के लिए तयार करने के लिए कुछ और कुछ कर गुजरने का होना चाहिए और 2047 में देश जमाजहादी की सताब्दी मनाएं तब हम देश को कहां तक ले जाएंगे इन सपनों को भार भार हमने लेते रहना चाहिए आज पूरे विश्व की नजर भारत पर है भारत से अपेच्षाएदी है और लोगों में एक विश्वास भी है कि अगर भारत ये कर लेगा तुनिया की बहुत एक समस्याओं का समाधान वहीं से हो जाएगा ये विश्वास आज दुनिया में भारत के लिए पड़ा है अधनिया सभापती की है जब मैं अवसरों की चर्चा कर रहा हूं तब महा कभी मैथिली स्राण गुप्त जी की कभीता को मैं उत्गोशित करना चाहूंगा गुप्त जी ने कहा था अवसर तेरे लिए खड़ा है अवसर तेरे लिए खड़ा है फिर भी तुछुपचाप पड़ा है अवसर तेरे लिए खड़ा है फिर भी तुछुपचाप पड़ा है तेरा कर्मक्षेत्र बढ़ा है तेरा कर्मक्षेत्र बड़ा है, पल पल है अनमोल, अरे भारत उठ, अरे भारत उठ, आँखे खोड़, ये मैं तिली सरान गुप्ते जी ने कहा दुप्तु लेकिन मैं सोच रहा था, इस कालखन में, 21 विषदी के आरम में, अगर उनको लिखना होता तो क्या लिखते हैं, मैं कल्पना करता था कि वो लिखते हैं, अउसर तेरे लिए खड़ा है, तू आत्म विश्वात से भरा पड़ा है, हर बाधा, हर बाधा हर बंदिश को तोड़ अरे भारत अरे भारत आत्मंदिर भरता के पत्पर दो आत्मंदिर भरता के पत्पर दो आत्मंदिर भापती जी कोरोना के दोरा किस प्रकार की वैश्विक परिस्थित्या बनी कोई किसी की मदद कर सके यह असंभव हो गया एक देश दूसरे देश को मदद न कर सके एक राज्य दूसरे राज्य को मदद न कर सके यहां तक कि परिवार का एक सदस्य दूसरे परिवार की मदद सदस्य की मदद न कर सके वैसा माहोल कोरोना के कारण पैदा हुआ भारत के लिए तो दुनिया ने भहुत आशंकाय जुताई थी विश्व भहुत चिंतिक था कि अगर कोरोना के इस महामारी में अगर भारत अपने आपको समान नहीं पाया तो नसरे भारत लेकिन पूरी मानवजात के लिए कितना बड़ा संकट आ जाएगा यह आ है लाखों लोग मर जाएंगे हमारे आओं भी डराने के लिए भरपूर बाते भी हुझ अरे यह क्यों हुआ यह मेरा सवाल नहीं है क्योंकि एक अन्वन एणिमी क्या कर सकताए कि सुक्षिक अंदाज नहीं था हरेक ने अपने अपने तरीके से आकलन किया था है लिकिन भारत ने अपने देश के नागरिकों की रक्षा करने के लिए एक अन्नो नहीं में से और जिसकी कोई पुर्व परपरा नहीं देख विए ऐसी चीज को ऐसे डिल किया जा सकता है इसके लिए ये प्रोटोकॉल हो सकता है कुछ पता नहीं था एक नहीं तरीके से नहीं सूच के साथ हर किसी को चलना था हो सकता है कुछ विदवान सामर्थवान लोग उनको कुछ और विचार हो सकता है लेकिन था ये ये एक अन्नो नहीं में था और हमें रास्ते भी खोजने थे रास्ते बनाने भी थे और लोगों को बचाना भी था उस समय जो भी इश्वर ने बुद्धी शक्ति सामर्त दिया इस देश ने उसको करते हुए देश को बचाने में भरसक काम किया है और आज दुनिया इस बात का घर्व कर रही है किस वाकई भारत ने दुनिया के मानुजात के रख्षा करने में बहुत बड़ी एहम भूमिका लिवाई ये लड़ाई जीतने का यश किसी सरकार को नहीं जाता है कि न किसी व्यक्ति को जाता है लेकिन हिंदुस्तान को तो जाता है कि घर्व करने में क्या जाता है कि विश्व के सामने आत्म विश्वास के साथ बोलने में क्या जाता है इस देश ने किया है गरीब से गरीब व्यक्ति ले इस बात को किया है उन समय सोशल मीडिया में देखा होगा, फुत्पात पर एक छोटी जोपड़ी लगा करके बैठी हुई एक गुढी मा, बुभी घर के बाप की जोपड़ी के बाहर दिया चला करके भारत की शुप के लिए कामना करके। कि अब उसकी मजाग उड़ा रहे हैं, उस भावनाओं का मखोन उड़ा रहे हैं, समय हैं जिसने कभी स्कूल का दरवाजा नहीं देखा था, उसके मन में भी देश के लिए जो भी दिया जला करके भी देश की सेवा कर सकता हूं तो करूँ, इस भाव से किया था, और उसने दे अपनी शक्ति का सामर्था का परिच्य करवाया था, लेकिन उसकी भी मजाग उड़ाने में मजा रहा है, विरोध करने के लिए कितने मुद्धे हैं जी, और करना भी चाहिए, लेकिन ऐसी बातों में न बुल जे, जो देश के मनुबल को तोड़ते हैं, जो देश के सामर्थे को नीचा हांगते हैं, इससे कभी लाव नहीं होता है, हमारे कोरोना वरियर्स, हमारे फ्रंट लाइड वर्कर्स, आप कल्पना कर सकते हैं जी, जिप चारो तर्व भाई कहीं किसी से कोरोना आ जाएगा तो, ऐसे समय डूटी करना, अपनी जिम्यमारियों के निभाना, इस छोटी सीचा नहीं है, इसका गर्व करना चाहिए, उनक सब के प्रयात्सों का प्रणाम है, कि देश ने आज ये करके दिखाया, हम जरा भुद्काल की तरफ देखें, यह आलोचना के लिए नहीं है, उस सित्यों को हमने जिया है, कभी चेचक की बात होती थी, कितना भाई भाल जाता, पोलियों कितना डरावना लगता था, उसकी व्यक्षिन पाने के लिए क्या क्या मेहनत करनी पड़ते दी, कितनी तकलिवे उठानी पड़ते दी, मिलेगा, कम मिलेगा, कितना मिलेगा, कैसे मिलेगा, कहसे लगाए, यह दिन हमने भीताये है, ऐसी स्थिति में, उन दिनों को गर यात करे तो पता दलेगा, कि आश, जिन को थर्ड वर्ल कंट्री में गिना जाता है वो देश मानुजात के कल्जान के लिए वैक्शिन ले करके आ जाए इतने कम समय में मिशन मोड में हमारे वैज्ञानिक भी जुटे रहें ये मानुजात के हितिहास में भारत के योगदान एक गवरव पुर्ण गाता है इसका हम आत्मिश्वास की प्रता भी जट्टि है कि हमने उस नए आत्मिश्वास की प्रता को जगाने के ऐसे प्रयास हो को आज ऐलीश गर्व कर सकता है कि दुनिया का सबसे बड़ा टीका करना भ्यान इसी मेरे describe ढाई विश्म ये विश्वमे तीं जगती से टीका करना आज की हो रहा है तो इसी हम सब की माँ भारती के गोद में और भारत का यह सामर्थ है कहां नहीं पहुंचाएं आज को करोना ने भारत को दुनिया के राथ रिस्तों में एक नई ताकत दी है जब शुरुआ अपाए कौन सी दवाई काम करें की वैक्सिन नहीं ती तो सारा विश्व का ध्यान भारत की दवाईयों पर गया विश्व में फारमशीं के हब के रूप में भारत उभर करके आया डेल सो देशों में दवाई कहुंचाने का काम उस संकठ कान में भी इस देश ने किया मानव्जात पर के लिए इस इन नहीं इन समय वैक्षीन के सब में हैं की विश्व बड़े गरवर के साथ कहता है कि we happen भारत की वैक्षीन आ गई है हमारे पास भारत की ट्सीन है कि हम सब को बावख है कि दुनिया के बड़े-बड़े अस्पताल में भी है बड़े बड़े लोग भी जब ऑपरेशन कराने जाते हैं कोई बड़े मेजर आपरेशन के लिए और ऑपरेशन थेयर्टर में जाने के बाद पक्रिया सुननों के पहले उसकी आखे ढूंती है कि कोई हिंदुस्तानी डॉक्टर है कि नहीं है और जैसे ही एकाद टीम के अंदर एकाद भी हिंदुस्तानी डॉक्टर दिखता है नहीं उसका विश्वास हो जाता है अब आप में देश ने कमाया है इसका में गर्व होना चाहिए और इसलिए इसी गर्व को लेकर के हम आगे बनाए इस कॉरोना में जैसे बैस्वीक समंदों में भार भारत ने हमारे फैडरल स्ट्चर को इस कॉरोना के कालखंद में हमारी अंतर भूत ताकत क्या है संकट के समय हम कैसे मिल करके काम कर सकते हैं एक ही दिशा में सब शक्तियां लगा करके हम कैसे प्रयास कर सकते हैं यह केंद्र और राज्य ने मिल करके करके दिखाया है मैं राज्यों को भी क्योंकि इस सदन में राज्यों की अपनी फ्लेवर होती है और इसलिए इस सदन में तो मैं विशेश रुप से राज्यों का भी अभिनंदन करता हूं और कोपरेटिव फेडरलिजम को ताकत देने का काम इस कोरोना के संकट को अवसर में पलटने का काम हमा यहां पर लोकतंत्र को लेकर के काफी उपदेश दिये गए बहुत कुछ कहा गया और लेकिन मैं नहीं मानता हूं कि जो बाते बताई गई है देश का कोई भी नागरी इस पर भरोसा करेगा भारत का लोकतंत्र ऐसा नहीं है कि जुश की खाल हम इस प्रकार से उधेड सकते हैं ऐसी गल्पी हम न करें और मैं सिमान डेरिक जी की बात सुन रहा था बढ़ी आबड़े अश्यब्दों का प्रयोग हो रहा था प्रेड मों पीच इन्ती मेडिटेशन हाओडिंग जब सबते सुन रहा था तो लग रहा था कि अब बंगाल की बात बता रहे हैं कि देश की बता रहे हैं कि स्वाभा भी के 2400 गंटे वो ही देखते हैं वो ही सुनते हैं तो वही बात साथ गलती से यहां बता दी हो कि कॉंग्रेश के हमारे वाजवा साब भी काफी अच्छा बता रहे हैं और इतना लंबा खीच करके बता रहे हैं तो मुझे लग रहा था थोड़ी देर में यह इमर्जंसी तक पहुंच जाएंगे मुझे लग रहा था थोड़ी देर में एक कदम बार बाकी है वो 84 तक पहुंच जाएंगे लेकिन वह नहीं गए खर कॉंग्रेस देश को बहुत निराश करते हैं आपने भी निराश कर दिया माने सभापती जी मैं कोट इस सदन के सामने रखना चाहता हूं और खास करके लोगतंत्र पर जो लोग शक उठाते हैं भारत की मुल्भुत शक्ति पर जो शक उठाते हैं उनको तो मैं विशे साग्रते कहूंगा इसको समझने का प्रयास करें हमारा लोगतंत्र किसी भी माइने में वेस्टरन इंस्टिटूशन नहीं है ये एक हूमन इंस्टिटूशन है भारत का इतिहास लोग तांत्रिक समस्तानों के उधारणों से भरा पड़ा है प्राचीन भारत में 81-81 गणतंत्रों का वरनन हमें मिलता है आज देश वास्यों को भारत के राष्टवाद पर चौद तरफा हो रहे हमले से आगाह करना जरूरी है भारत का राष्टवाद ना तो संकेण है न स्वार्थी है और ना ही आक्रमक है ये सत्यम, स्रीवम, सुंद्रम के मुल्यों से प्रेवित हैं अनकोर्ट अधनिय सभावती जी ये कोटेशन आजाद हित्भोच की प्रथम सरकार के प्रथम प्रधान मंतरी नेता जी सुभावत चंडर पोच और संयोग है कि 125 विजेनति आज हम मना रहे हैं लेकिन दुरभा की इस बात का है कि जाने अंजाने में हमने नेता जी की इस भावना को नेता जी के इन विचारों को नेता जी के इन आदर्शों को भुला दिया और उसका परणाम है कि आज हम हम को को सने लग गए कि मैं तो कभी कभी हरान हो जाता हूं कि दुनिया जो गाइन गे लोग तंत्र की जननी है हम सिर्क बड़ा लोग तंत्र है इसा नहीं है यह देश लोग तंत्र की जननी है यह बात हमें हमारी आने वारी प्रीडियों को सिखानी होगी और हमें गर्वसी बात को बोलना होगा क्योंकि हमारे पुर्वजों ने विरास्त हमें दी है भारत की शाथन ववस्ता तेमोक्रिस्टिक है बहुत के संस्क्रिति भारत की इस समस्काप भारत की परण़ल भारत का मन लोग्तांत्रीग है और इसलिए हमारी वहास्ता लोग्ता अंत्रीग यह हैं मुझ लगता हम लोगतांत्रिक हैं इसलिए यह हैं और यह कसोटी भी हो चुकी है देश यह आपातकाल के उन दिनों को याद कीजिए नियाई-पालिका का हाल क्या था मीडिया का क्या हाल था शाथन का क्या हाल था सब कुछ जेल खाने में परिवर्तित हो चुका था लेकिन इस देश के संसकार इस देश का जन्मन जो लोगतंत्र के रगों से रंगाव से रंगा हुआ था उसको कोई हिला नहीं पाया था मोका मिलते ही उसने लोग प्रंदर को पस्ताफिक करते हैं यह लोगों की थाकत यह हमारे संस्कारों की थाकत है यह लोग तांत्रिक मुल्यों की थाकत है मुझता यह नहीं है कौन सरकार कौन सरकार में उसकी चर्चा नहीं कर रहा हूं और नहीं मैं ऐसी चुजों में अपना समय लगाने के लिए यहां आप लोगों मुझे बिठाया है हमें लोगतांत्रिक मुल्यों की रक्षा करते हुए आगे बढ़ना है आत्म निर्भर भारत के सबन में भी चर्चा हुई मैं हमारे साथी धर्मेंदर प्रधान जी के बहुती अभ्यास पूर्ण और आत्म निर्भर भारत के हमारी दीशा का है उसका विष्ट्रूत उन्होंने बयान किया है लेकिन एक बाद सही है कि आर्थी क्षेतर में भी आज भारत की जो एक पहुच बन रही है करोना काल में दुनिया के लोग निवेश के लिए तरस रहे हैं सारी बाते बाहर आ रही है लेकिन भारत है जहां रिकॉर्ड निवेश हो रहा है सारे तथ्य बता रहे हैं कि अनेक देशों की अर्थस्तिती दमाडोल है जबकि दुनिया भारत में डबल डिजिल ग्रोथ का अनुमान लगा रही है एक तरफ निराशा का माहुल है तो हिंदुस्तान में एक आशा की करन नजार आ रही है यह दुनिया की तरफ से आवाज उठ रही है आज भारत का विदेश मुद्रा भंडा रेकॉर्ड स्तर पर है भारत आज दुनिया में दूसरा बड़ा देश है जहां पर इंटरनेट यूजर है भारत में आज हर महिने चार लाग करोड रुपय का लेंदेन डिजिटली हो रहा है यूपिया के मात्यम से याद कीजिए यहां के इसी सदन के भाशन न सुन नहां था दो साल तीन साल पहले लोगों के मोबाइल कहां है डिकना कहां है लोग डिजिटल कैसे करेंगे यह देश की ताकत देखिए हर महिने चार लाग करोड रुपी है भारत मोबाइल फोन के निर्माता के रुप में दूनिया का दूसरा सबसे बड़ा देश बना है भारत में रिकॉर्ड संक्या में स्टार्ट अप्स इनिकॉंस और जिसका विश्व में जय जयकार होने लगा है यसी धर्ति पर हमारी युवाद पीड़ी कर रही है रिन्यूबल एनर्जी के खेत्र में विश्व के पहले पांच देशों में अपनी जगा बना ली है और आन भारत हर क्षेत्र में अपनी रक्षा के लिए अपने सामर्त के साथ खड़ा है साजिकल स्ट्राइक हो या एर स्ट्राइक भारत की केपबिलिटी को दुनिया ने देखा अधरिने सभापती जी कि 2004 में जब पहली बार में इस तदन में आया था इस परिशर में आया था और मुझे नेता के रुप में जब तुना रहा था तो मेरे पहले भाशन में मैंने कहां था कि मेरी सरकार कि गरीबों को समर्पीत है मैं आज दुबारा आने के बाद भी यही बात के दोहरा रहा हूं और हम ना हमारी डारेक्शन बड़ली है ना हमने डाइलूट किया है ने डाइवर्ट किया है उसी बिजाज के साथ हम काम कर रहे हैं क्योंकि इस देश में आगे बढ़ने के लिए हमें गरीबी से मुक्त हो ना ही होगा हमें प्रयासों को जोड़ते ही जाना होगा पहले के प्रयास होए होंगे तो उसमें और जोड़ना ही पड़ेगा हम रुक नहीं सकते हैं जितना कर लिया भौत हैं नहीं रुक सकते हमें और करना ही होगा आज मुझे खुशी है कि जो मुल्भूत आवशक्ता है इस ओफ लिविंग के लिए और जिसमें से आत्मी विशास बदा होता है और एक बार गरीब के मन में आत्मी विशास भर गया गरीब खुद गरीबी को चुनोती देनी की ताकत के साथ खड़ा हो जाएगा गरीब किसी क मदद के महताज नहीं रहेगा तो मेरा अनुभूर आज इसलिए मुझे खुशी है दस करोड से ज्यादा सौचाले बने हैं एक 41 करोड से ज्यादा लोगों के बैंक खाते खुले हैं दो करोड से अधिक गरीबों के घर बने हैं 8 करोड से अधिक मुप्त गैस के कनेक्शन द में बहुत बड़ी ताकर्तम कर दो करते हैं असी अनेक होजनाएं जो गरीबों के जीवन में बढ़लाव ला रही है नया विस्वास परदा कर रही है कि अधर जैसा भापती जी कि चुनोतियां है कि अगर चुनोतियां नहोती ऐसा कोहीं कुछ नजर ने आएगा दुनिया का सम्रुद्य में सम्रुद्य जर उसको भी चुनोतियां होती है उसकी चुनोतिय अलग प्रकार की होगी है हमारी चुनोतिय अलग प्रकार की है लेकिन तय हमें ये करना है कि हम समस्या का हिस्सा बनना चाहते हैं कि हम समाधान का हिस्सा बनना चाहते हैं बस यह पतलीस ही रेखा है अगर हम समस्या का हिस्सा बने तो राजनीती तो चल जाएगी लेकिन अगर हम समाधान का माध्यम बनते हैं तो राश्टनीती को चार चांद दग जाएगी हमारा दाई तो है हमें वर्तमान पीड़ी के लिए भी सोचना है हमें भावी पीड़ी के लिए भी सोचना है समस्य हैं लेकि मुझे विश्वास है हम साथ मिलके काम करेंगे आत्में विश्वास से काम करेंगे तो हम सीतियों को भी बढ़ लेंगे और हम इच्छित परिणाम भी प्राप्त कर सकेंगे यह मेरा पक्का विश्वास है अधर्णिय सभापती की सदन में किसान अंदोलन की भरपूर चर्चा हुई है जादा से जादा समय कि जो बाते बताई गई वह अंदोलन के समन में बताई गई किस बात को लेकर गया अंदोलन ने उस पर सब मों रहे हैं अंदोलन कैसा है अंदोलन के साथ क्या हो रहा है यह सारी बाते बहुत बताई गई उसका भी महत्वा है लेकि जो मुल्भूत मात है अच्छा होता कि उसकी विस्तार से चर्चा होती वैसे हमारे मान्यकर्शी मंत्री जी ने बहुत यह अच्छे रंग्स कोई सवाल भी पूछे हैं उन सवालों के जबाब तो नहीं मिलेंगे मुझे खात्री है लेकिन उन्हों ने बहुत यह अच्छे रंग्स इस विश्च की इस सदन में चर्था की है मैं अधने देवेगोडाजी का बहुत आभारी हूं तो उनों ने इस पुरी चर्चा को इक गंभी ये और उन्हों ने सर्कार के जो अच्छे प्रयास उसकी सरहाना भी क्योंकि वो किसानों के लिए समर्पित रहे हैं जीवन मगद और उनों ने सरकार के प्रयासों के ऑर और उन्होंने अच्छे सुझाव भी दिये मैं आदर्णिय देवगोडा जी का रदे से आभाल व्यक्तर करता हूं आदर्णिय सभाबते जी खेती की मुल्भू समस्या क्या है उसकी जड़े कहा है मैं आज पूर्व प्रधान मंत्री चौदरी चरंची जी ने जो विस्तार से वो बताया था उसी का जिक्र करना चाहता हूं है बहुत लोग है जो चौदरी साब की विरासत समालने का गर्व करते हैं वो जुरूर इस बात को समझने का शाइब प्रयास करेंगे वो अक्सर 1970-71 जो एग्रिकल्चर से सेंसस हुआ था उसका जिक्र उनकी भाषन में हमेशा आता था और उलेकर लेग चौदरी चरंची जी ने क्या कहा था उनका कोट है किसानों का सेंसस लिया गया तो 33% किसान ऐसे हैं जिनके पास जमीन दो बिगे से कम है दो बिगे नहीं है दो बिगे तक है दो बिगे से कम अठारा फिस्दी जो किसान कहलाते हैं उनके पास दो बिगे से चार बिगे जमीन है यानि आदा हेक्टर से एक हेक्टर ये 51% किसान है ये चाहें कितनी महनत करें अपनी छोड़ी सी जमीन पर इनकी गुजर इमानदारी से उसमें हो नहीं सकती ये चोदरी चरहन सिंग्जी का कोट है छोटे किसानों की दैनिय स्थिती चोदरी चरहन सिंग्जी के लिए बहुती हमेशा पीड़ा देती थी और हमेशा उसकी चिंता करते थे अब हम आगे देखे ऐसे किसान जिनके पास एक हेक्टर से भी कम जमीन होती है 1971 में वे 51 प्रसंट थे आज 68 प्रसंट हो चुके है यानि देश में ऐसे किसानों के संख्या बढ़ रही है जिनके पास पहुत थोड़ी सी जमीन है आज लगू और सिमान किसानों की मिलाएं तो 86 प्रसंट प्रसंट किसान ज्यादा किसान के पास दो हेक्टर से भी कम जमीन है और ऐसे किसानों के संख्या बारा करोड है क्या इन बारा करोड किसानों के प्रति हमारी कोई जिम्मे बारे नहीं है क्या देश की कोई जिम्मेवाली नहीं क्या हमने कभी हमारी योजनाओं के केंद्र में इन 12 करोड किसानों को रखना पड़ेगा के नहीं रखना पड़ेगा ये सवाल का जवाब चौधरी चरंशींजी हमारे लिए छोड़ करके गए हैं हमें जवाब को ढूंडना होगा हमें चौधरी चरंशींजी को सच्ची सरधानली देने के लिए इस कान के लिए जिसको जो सुझे जिसको मोका मिले सबने करना होगा तब जाकर के हम कर सकते हैं अब पहले की सरकारों की सोच में छोटा किसान था क्या अगर एक बार हम थोड़ा सोचेंगे दो धान आएगा मैं अलोचनक लिए नहीं कह रहा हूँ लेकिन हमने सच मुझ मैं हम सबने सोचने क्या वश्यक्ता है जब हम चुनाव आते ही एक कारकम करते हैं कर्जमाफी अब वो किसान का कारकम है कि बोट का कारकम है वो तो कि दूने कि लिए कुछ नहीं आता है क्योंकि कर्जमाफी जो बैंक से लोन लेता है उसके लिए होती है चोटा किसान का बेठारा प्यूंग सब्हूंत अ गर्जमाफी से लोन लेने जाएगा हमने चोटे Wisconsin के लिए नहीं है ऑले हमने राजरिति कर दी हो एक द्दिए करजम कि पहले की फसल विम सब्सक्राइब हो ज़ना किया थि एक प्रकार से गल्व जो बैंक गररंटी के रूप में काम करता है और भो भी छोटे किसान के लिए तो नसीबी नहीं होता था वह भी 김ल्द के लिए होता था जो bank से loan लेता था और उसका insurance होता था तो bank वालों को भी एक विश्वात होता था चल जाता था आज दो hectare से कम कितने किसान होके जो bank से loan है सिंचाई की सुभी था सिंचाई की सुभी था भी छोटे किसान के नसिब नहीं हुई बड़े किसान तो बड़ा बड़ा पंप लगा देते थे, टूब बेल कर देते थे, बिजली भी ले ले लेते थे, और बिजली भी मुफ़त मिल जाती थी, उनका काम चल जाता था, छोटे किसान के लिए तो सींचाई के भीज लिए दिक्कत थी, वो तो कभी टूब बेल लग जाता था उस पर डंडे चलते थे और कभी-कभी तो बेचारा युदिया के बिना घर वापिस लोड़ जाता था यह हम छोटे किसानों के हाल जानते हैं 2004 के बाद हमने कुछ परिवर्तन किया हमने फसल भीमा योजना का दायरा बढ़ा दिया ताकि किसान छोटा किसान भी उसका फाइदा ले से के और बहुत मामुली रकम से यह काम शुरू किया और पिछले चार-पांच साल भी फसल भीमा योजना के तहट नब्वे हजार करोड रुपिये उसके क्लेम किसानों को मिले कर्ज माफी से भी आंकड़ा बढ़ा हो जाता है चोटा किसानों को किसान क्रेडिक कर हुए लेकिन बड़े किसानों तक गए और वो बैंक से बहुत ही कुछ तो राज्यों में जीरो परसंट से ब्याद से उनको मिल जाते थे पैसे और उनके कोई-कोई जोजन्दा व्यापार होता था पैसे वहां भी लग जाते थे छोटे किसान के नसीब में ये नहीं था हमने लाइने हमने उसका तो दाइरा फिशर्मेंन तक भी बढ़ा दिया ताकि वो भी इसका फाइटा उटा सके और कौने दो करोर से ज्यादा किसानों तक किसान क्रेडित का काम पहुंच चुका है और बाकी भी राज्यों से आगर कर रहे हैं कि लगातार उसको आगे बढ़ाए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा किसान इसका लाप उड़ा सके और राज्यों की मदद जितनी ज़्यादा मिलेगी उतना ज़्यादा एक काम हो जाएगा उसी प्रकार ते हम एक योजना ले आए प्रदान मत्री सम्मान ने दी योजना सीधे किसान के खाते में और ये गरीब किसान के जिसके पास कभी इस प्रकार की मेदर नहीं पहुची है दस करोड ऐसे परिवार हैं जिनको इसका लाव मिल गया और अगर बंगाल में राजनीती आड़े ना आती तो बंगाल के किसान भी अगर जुड़ गए होते तो ये आकड़ा उससे भी जादा होता और अब तक एक लाग पंदरा हजार करोड रुपिया इन किसानों के खाते में गया है यह जरीब ठोते किसां उनके पांस गया है हमारी सभ योजनाओं के केंद्रभेंदि में होता है स्वार हेल्थ कार हमने अंडेट परसंट स्वार हेल्थ कार के बात कहीं ताकि हमारे छोटे किसान को भी उसकी जमीन कैसी है कौन सी उपच के लिए योग गए हुगा हमने 100% Soil Health Card के लिए काम किया, उसी प्रकारते हमने यूरिया का निमकोटी है, 100% किया, 100% के पीशे इरादा हमारा यही था, कि गरीब से गरीब किसान तक भी यूरिया पहुंचने में रिकावटना हो, यूरिया डाइवर्ट होता है, बंध हो, और उसमें हम सबन भी हुए, छोटे और सिमांत किसानों के लिए, हमने पहली बार पेंशन की सुविधा की योजना लेकर क्या है, और मैं देख रहा हूं कि धीरे-धीरे हमारे छोटे किसान भी आ रहा है, उसी प्रकार से प्रधान मंत्री ग्राम सड़क योजना, प्रधान मंत्री ग्राम सड़क योजना यह सि किसानों की गाउं की जिंद्गी को बदलने का एक बहुत बड़े यश रिखा होती है और इसलिए हमने उस पर भी बल दिया पहली बार हमने किसान रेल की कल्पना की छोटा किसान का माल बीखता नहीं जा आज किसान रेल के कारण गाउं का किसान रेलवे के माध्यम से किसान उड़ान के द्वारा हवाई यहां थे अब जैसे हमारे नौर्थिस्ट इतनी बढ़िया बढ़िया चीजे लेकिन ट्रांस्पोर्टेशन सिस्टिम के अभाव में वहां का किसान हमारा बेनिफेट नहीं ले पाता था आज उसको किसान उड़ान योजरा का लाग बिल और कॉंग्रेस के भी हर किसी हर सरकार कुर्षी शुदारों की वकालत की कोई पीचे नहीं है, क्योंकि हरे एक को लगता है कर पाए य नहीं कर पाए अलक बात है. लेकिन होना चाहिए यह बात हरे की निकली और आज नहीं, जब भी जहांते समने की हुई है. और सरद्रावजी ने तो अभी एक बयान भी दिया कि मैं सुधारों के पक्ष में हूँ ठीक है पद्ददी के समय में में सवाल है लेकि सुधारों का विरोध ने किया और इसलिए मैं समझता हूँ कि हमें इस विशह में हमारे साथ ही सिमान सिंधिया जी ने बहुत यह च्छे चलिए ऐसा नहीं है कि कोई हमारे समय की सोच बहुत ही बढ़िया थी मैं भी दावा नहीं कर सकता हूं कि हमारे समय की सोच बढ़िया है दस साल के बाद कोई नई सोच आहीं नहीं सकते अधा नहीं होता है यह समाज जीवन परिवरतर सिन होता है आज के समय हमें जो ठीक नई चीजों को जोड़ेंगी यही तो प्रगति का रास्ता होता है जी रुकामटे डाले से प्रगति कहा होती है जी और इसलिए लेकिन मैं हरान हूं अचानक यूटन ले लिया भई ऐसा क्यों किया ठीक है आप आंदोलन के मुद्धों को लेकर के इस सरकार को घेर लेते हैं लेकिन साथ-साथ किसानों को भी कहते हैं कि भाई बढलाव बहुत जरूरी है बहुत साल हो गए अब नई चीजों को लेना पड़ेगा तो देश आगे बढ़ता है लेकिन अब मुझे लगता है कि राजलीत इतनी हावी हो जाती है कि अपने ही विचार शूर जाते हैं लेक यॉपाद माने आन माने मन मौंसाओग ची लॉपाफ जूरूर जूरूर है कि इर अब हो खोने हैं लेकिन उनरजीति की कि दृमान झाने बात जूरूर माने. There are other rigidities because of the whole marketing regime setup in the 1930s which prevent our farmers from selling their produce where they get the highest rate of return. It is our intention to remove, it is our intention to remove all those handicaps which come in the way of India realizing its vast potential as one large common market. अजयान को उपज बेचने की आज़ादी दिलाने भारत को एक क्रिशी बजार दिलाने के समयन में अपना इरादा व्यत्त किया था और वो कामन कर रहे हैं और मुझे आप लोगों को घर्व होना चाहिए कि देखे मनमन सिंग ने कहा था वो मोधी को करना पड़ रहा है गर्व प्रीज और मज़ा यह है कि जो लोग पॉलिटिकल बायान बाजी करते हैं उचल उचल करके उनके राज्यों में भी जब उनको मुकाविला है इसी मैंसे आधा जूरा कुछन कुछ किया ही किया है हर किसी ने यहां जो विरोध में दल है उनकी भी जहां सरकारे हैं वहां मैं रास्ते कर दास्तों तो यह है और मैंने देखा इस चर्चा में लोग का जो स्पिरिट है उस पर किसी की जहता नहीं हुए है इसको ने पूछा यह रहता है वो तो परिवार में शादी होती है तो भी फूभी नाराज हो करके गए मुझे कहां बुलाया तो तो रहता है है इतना बड़ा बड़ा परिवारे तो रहता है है हे अपनी है हुए हम कूछ और बातों की और भी जान दे महज़ू आप देखिए दूद के ख्षेत्र में या तो प्रावेट या कोपरेट दोनों एक ऐसी बड़ी मजबूत चेन बनाई हैं दोनों मिलकर के इस काम को कर रहे हैं और एक बहत्रिन सप्लाई चेन हमारे देश में बनी है इसको हमने जो अच्छा है उसको और ये मेरे काल में नहीं बना है आप भ आदातर बादारों का सीजा समस्पर रहता है बादारों के दखल लग हट गई है इसका लाब भीन रहा है है क्या जिर्वाले सपल सब्सबेंशने वाले उद्यमि परश्वालों की किसान क्या जमिन पर कबजा हो जाता है उद्यू परृष्वश्य को हमारे देश में डेरी उद्योग का योगदान क्रिशी अर्थेवबस्ता के कुल मुल्य में 28 प्रतिशत से भी ज़्यादा है यानि इतना बड़ा हम एग्रिकल्टर की चर्चाएं करते हैं इस पहलू को हम भूल जाते हैं 28 प्रसंट कॉंटिमिशन है और करीब करीब आठ लाग करोड रुपयों का क दूद होता है उसका मुल्य अनाज और दाल दोनों मिला ले तो उससे ज्यादा है हम कभी इस तरफ देखते ही नहीं है कि पशुपालतों को पूरी आजादी अनाज और दाल पैदा करने वादे छोटे और सिमान किसानों को जैसे पशुपालत को आजादी मिली है इनको आज हम सही रात्ते पर चलेंगे अधनिय सभाबती जी यह बात सही है जैसा हम लोगों की स्वभाव रहाएप घर में भी थोड़ा सा भी परिवर्तन करना हो तो घर में भी एक तनाव चेर यहां के और रखी टेबली यहां के और रखा घर में भी होता है इतना बड़ा देश है और जिस प्रकार के परंपराओं से हम पले बड़े हैं तो यह मैं स्वाभाविक मानता हूं जब भी कोई नई चीज आती है तो सोड़ा बहुत रहता ही है हमारी हां क्योंकि असंजम असामंजस की स्थिती भी रहती है लेकिन जरह वो दिन याद किजिए जब हरित क्रांति क और देखने जैसा है कुछी सुधार के लिए सक्त फैसले लेने के उस दोर में शास्त्री जी का हाल यह था कि अपने साथियों में से क्रशी मंत्री बनने को त्यार नहीं होता था क्योंकि लगता था कि यह ऐसा है हाज जल जाएंगे और किशान नाराज हो जाएंगे तो भी की घटना हैं और अंत्मे शास्त्री जी को सी सुब्रमनेम जी को कृषी मंत्री बनाना पड़ा था और उन्होंने रिफॉर्म्स की बाते की योजन आयोग ने उसका विरोध किया था मजा देखिए वोजन आयोग ने भी विरोध किया था वित्त मंत्राले सहित्पुरी कैमिने लेकिन देश की भलाई के लिए सास्त्री जी आगे बढ़े और लेप पार्टी जो आज भाषा बोलते हैं वो ही उसमय बोलते थे वो यही कहते हैं अमेरिका के इशारे पर सास्त्री जी ये कर रहे हैं अमेरिका के इशारे पर कॉंग्रेस ये कर रहे हैं सार्याट जीतना आज मेरे खाते में जमा है ना वो पहले आपके यां बैक वेक आउप पे था सब कुछ अमेरिका के एजेंट कह दिया जाता था हमारे नेता कांग्रेस के नेताओं को यह सब कुछ लेप वाले जो आज भाशा बोलते हैं वो उस समय भी उन्होंने यही भाशा बोली थी कुछी सुधारों को छोटे किशानों को बरबाद करने वाला बताया गया था कि देश भर में हजारों प्रदर्शन आविजित हुए थे बड़ा मुमन चला था इसी बाहूल में भी लाग बादूर सास्त्री जी और उसके बाद के सरकार जो करती रही उसी का परिणाम है कि जो हम कभी पील 480 मंगवा करके खाते थे आज देश अपने किसान ने अपनी म कि Card उत्बादन के बावजूद भी ने करे कुठी कि हमारे करशिक शेतर में समस्याई है कोई यह तो मना नहीं कर सकता है समस्य नहीं लेकिन समस्याओं का समाधान हम सब को मिल करके करना होगा और मैं मानता हूं कि अब समय ज्यादा इंतजार नहीं करेगा हमारे राम गोपाल जी ने बहुत अच्छी बात कही कि उन्हों तहां भी करोना लोगडाउन में भी हमारे किसानों ने रिकॉर्ड उत्वादन किया सरकार ने भी बीज खाट सारी चीजे करोना काल में भी पहुंचाने में कोई कमी नहीं होने दी कोई संकर नहीं आने दिया और उसका सामूही प्रणा मिला कि देश के पास यह भंडार भरा कि उपच की रिकॉर्ड खरीदी भी इस कोरोना काल में हुई तो मैं समता हूं कि हमने नहीं नहीं उपाच खोच-कच के आगे बढ़ना होगा और जैसा मैंने कहां कोई भी हम कई कानून है हर कानून में दो साल पांच साल के बाद कभी दो महिने दो तीन महिने के बाद सरकार भी आते हैं और सरकार भी अच्छे सुझाओं को और सिर्म हमारी नहीं हर सरकार ने अच्छे सुझाओं को स्विकार के यही तो लोक्तंत्र की परंपरा है और इसलिए अच्छा करने के लिए अच्छे सुझाओं के साथ अच्छे सुधाओं की तैयारी के साथ हम सब क को आगे बढ़ना चाहिए मैं आप सब को निमंतर देता हूं आईए हम देश को आगे ले जाने के लिए कृषिक शित्र की समस्याओं का समाधान करने के लिए आंदोलन कारियों को समझाते विए हमने देश को आगे ले जाना होगा हो सकता है कि सायद आज नहीं तो कल जो भी तो किसी को यह काम करना ही पड़े जा आज मैंने किया है गालीया मेरे खाते लेकिन इस अच्छा करने में आप एप जूर जाओं ने बुरा हो मेरे खाते में अच्छा हो आपके खाते में किसानों से बात्चीत कर रहे हैं लगातार मिटिंग ये हो रही है और अभी तक कोई कोई तनाव पैदा नहीं हुआ है एक दूसरे की बात को समझने का समझाने का प्रयास चल रहा है और हम लगातार आंदोलन से जुड़े लोगों से प्रार्षना करते हैं कि आप आंदोलन करना आपका हक है लेकिन इस प्रका हमने कहा है मैं आज भी इस सजन से माध्यम से भी निमंतर देता हूँ कि अधरने सभापती जी कि यह बात निश्चित हैं कि हमारी खेती को खुशाल बनाने के लिए फैसले लेने का यह समय है यह समय को हमने गवा नहीं देना चाहिए हमें आगे बढ़ना चाहिए देश को पीछे नहीं ले जाना चाहिए पक्ष हो विपक्ष हो आंदुरर साथी हो इन सुधारों को हमने मोका देना चाहिए और एक बार देखना चाहिए कि इस परिवर्तन से में लाग होता है कि नहीं होता है कि कोई कमी हो उसको ठीक करेंगे और कहीं डिलाई है तो उसको कसेंगे यह था तो है नहीं कि सब दर्वाजे बन कर दिये बस और इसलिए मैं कहता हूं मैं विश्वाद दिलाता हूं कि मंडिया अधिक आधुनिक बने अधिक प्रतिसपर्दी होगी इस बजेट में भी उसके लिए हमने प्रावधान किया है इतना ही नहीं एमेसपी है एमेसपी था एमेसपी रहेगा इस सदन की पवित्रता समझे हम जिना सी करोड से अधिक लोगों को सस्ते में राशन गिया जाता है वो भी कंटीनू रहेगा इसलिए महरवानी करके भ्रह्म भलाने के काम में हम न जुड़े क्योंकि हमको देश ने एक विशिष्ट जिम्मेबारी दी है कि किसानों की आय बढ़ाने के जो दूसरे उपाए उन पर भी हमें बल देने की जरौत है आबादी बढ़ रही हैं परिवार के अंदर सदस्यों करना ही होगा ताकि किसानी पर बोज कम हो और हमारे किसान के परिवार के लोग भी रोजी रोटी कमाने के लिए उनके लिए हम और अवसर उप्लब दकराशे के लिए इनकी तकलीबों को दूर करने के लिए हमने काम करना होगा और मैं मानता हूं कि हम अगर देर कर देंगे अधिकार के तरफ धकेल देंगे कृपा करके हमें उजवल किशानों के उजवल भविश के लिए इस से बचना चाहिए मैं सबसे प्रार्फना करता हूं हमें इस बात की चिंता करनी होगी अधानिय सभाबती जी देरी और पशुपालत हमारे कृषिक शेत्र के साथ बढ़ावा देनी के ज़रोत हैं ताकि हमारा किशान पख़बर हो उसी प्रकारत इसी काम के लिए हमने फूट और माउट डिसीज के लिए बहुत बड़ा भ्यान तला है ताकि वो किसान को यह पशुपालत जो बायन लाज किसानी से जुड़ा हुआ रहता है उसको भी लाग होगा हमने फिशरी इसको भी अलग बल दिया अलग मिनिस्ट्री बनाई और बीस हजार करोड रुपि और इसलिए भारत ने किसान उसके लिए बहुत जमीन की ज़रूत नहीं अपने खेत के कौने में वो कर दे तो भी साल में 40,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 कमा लेगा हुआ और इसलिए हम स्वीट रिवाल्यूशन, श्रहत के लिए, हनी के लिए उसी परकार से बी भारत भीवैक्स एक्सपोर्ट कर सकता है हमने उसके लिए एक माहवल बार और किसान के खेत में ही छोटी किसान होगा तो एक वह नई कमाई कर सकता है हमने इसको जोड़ना होगा और मदुमक्खी पानन के लिए को शैकड़ों एकड़ जमीन की ज़रूत नहीं है वो आराम से अपने यहाँ कर सकता है solar pump solar हम कहते हैं अनदाता उर्जा दाता बने उसके खेत में ही वो अपने solar system से उर्जा भी पड़ा करे solar pump चलाए अपनी पानी की आवश्यक्ता को पूरी करे उसके खर्च को बोज़ को बंद करे और फसल एक लेता है तो दो ले दो लेता है तो तो त भारत की ताकत ऐसी समस्याओं के समाधान करने की और नए रास्ते खोजने की रही है आगे भी खुलेंगे लेकिन कुछ लोग हैं जो भारत अस्तीर रहे अशांत रहे इसे लगातार कोशिश से कर रहे हमें इन लोगों को जानना होगा हम यह न भूले कि पंजाब के साथ क्या हुआ जब बटवारा हुआ सबसे ज़्यादा भूगत ना पड़ा पंजाब को जब 84 के दंगे हुए सबसे ज़्यादा आंसू बहे पंजाब के सबसे ज़्यादा दर्दनाग गटनाओं का शिकार होना पड़ा पंजाब को जो जम्मी कश्मीर में हुआ निर्दोशों को मौत के घाट उतार दिया गया जो नौर्दीश में होता रहा आए दिन बंबंदुग और गोलियों का कारोबार चलता रहा यह सारी चीजों ने देश को किसे ने किसी रूप में बहुत नुक्षान किया है इसके पीशे कौन ताक करते हैं हर समय हर सरकारों ने इसको देखा है जाना है परका है और इसलिए हमें उस जजबे से इन सारी समझाओं के सभाधान के लिए हम तेजी से आगे बढ़े हैं और हम यह न भूले कि कुछ लोग हमारे खासकर के पंजाब के खासकर एक शिक भाइंग दिमाज में गलत चीजे भरने में लगे हैं यह देश हर्शिक के लिए गर्व करता है कि देश के लिए क्या कुछ नहीं किया है उनका जीतना हम आधर करें उतना कम है गुरुआं की महान परंपरा और मेरा भागे रहा है मुझे पंजाब की रोटी खाने का अवसर मिलाया में जिन्द्गी मे बहुत महत्वपन वर्ष पंजाब में बिता है इसलिए मुझे मालूम है और इसलिए जो भाषा उनके लिए कुछ लोग बोलते हैं उनको गुम्रा करने की जो लोग प्रयास करते हैं इससे कभी देश का भला नहीं होगा और इसलिए हमें इन दिशा में चिंता करने के आव हम लोग कुछ शब्दों से बड़े परिचीत है कि स्रम जीवी कि बुद्धी जीवी यह सारे शब्दों से परिचीत है लेकिन मैं देख रहा हूं कि पिछले कुछ समय से इस देश में एक नई जमात पैदा हुई है हिसें एक नई बिरादरी सामने आई है और वह रूझ अन दोलन जीवी है यह जमात आफ देखोगे वकीलों का अंदोलन है वह नहां नहीं जर आएंगे सिट्वूडण का आंदोलन है वह बाल देजर आएक मजबुर्द का अन्दोलन है वह महां नहीं पिछेन प arbट का नइंगे कभी परदे के पीछे कभी पड़े के यह अंधोलन जिवित वह आंधोलन को पिना जी नहीं सकते हैं और आंधोलन के चरह जी से जीने के लिए रास्ते को त Chinese हमें ऐसे लोगों को पहचानना होगा को जो सब जगावे के पहुंच करके और बड़ा आइडियोलोजिकल स्टैंड दे देते हैं गुम्रहा कर देते हैं नई नई तरीके धूनो बता देते हैं कि देश आंदोलन जीवी लोगों से बचें इसके लिए हम सब को और यह उनकी थाकत उनका क्या है खुद खड़ा भी कर सकते चीजें किसी की चल रही तो जागे बेड़ जाते हैं वह अपना जो जितने दिन चले चल जाता है उनका ऐसे लोगों को पहचानने की बहुत आबश पर जीवी होते हैं और यहां पर सब लोगों को मेरी बात से आनंद इसलिए होगा कि आप जहां-जहां सरकारे चलाते होंगे आपको भी ऐसे पर जीवी आंदोलन जीवीयों का रुप होता हुआ है और इसलिए उसी प्रकार से एक नया मचीद देख रहा हूं देश प्रकतिक कर रहा है हम FDI की बात कर रहे है. Foreign Direct Investment. लिकिन बैद देख रहा हूं इन दिनों एक नया FDI मेतान में आया है. यह नया FDI से देश को बचाना है. FDI चाहिए, Foreign Direct Investment. लेकिने जो नया FDI नजर का आ रहा है यह नए FDI से जुरू बचना होगा और यह नया FDI है Foreign Destructive Ideology Foreign Destructive Ideology और इसलिए इस FDI से देश को बचाने के लिए हमने और जागरूत रहने की जरूत है आदर्णिय सभावती जी हमारे देश के विकास के लिए ग्रामीन अर्थे बवस्ता इसका अपना एक मुल्य है ग्रामीन अर्थे बवस्ता हमारे आत्मंदिर भर भारत का एक एहम स्तम्भ है आत्मंदिर भर भारत ये किसी सरकार का कारकम नहीं हो सकता है और होना भी नहीं चाहिए एक सो तीस करोड देश वास्यों के संकल्प होने चाहिए हमें गर्व होना चाहिए और इसमें कोई दुविदा नहीं होनी चाहिए और महत्मा गांदी जैसे महापुरुशन होना हमें यही रात पर दिखाया था अगर हम वहां से थोड़े हट गए हैं तो बापिस उस पट्री पर आने की जुरूत है और आत्म निर्भर भारत के रिश सुनास है कि हम उन बातों को लेकर करके जब आगे बढ़ रहे हैं तो हमारे देश के सामाने मानवी का विश्वात बढ़े जैसे भी प्रश्वत्तर काल के अंदर जल जीवन मिशन की चर्चा हो रही थी इतने कम समय में तीन करोड परिवारों तक घर में पीने का पानी काम हो चुका है कि आत्मंदिरवरता तभी संभव जब अर्थवर्वस्ता में सभी की भागीदारी हो है हमारी सोनल बहन ने अपने भाशन में बहनों बेटियों की भागीदारी पर फोकस करने की उन्होंने विस्तार से चर्चा की को रोना काल में जाए राशन हो आर्थिक म हमारी माताओं बहनों को अस्विता ना हो इसकी पूरी चिंता करने का प्रयास गिया है और उन्होंने एक शक्ती बनकर के इस चीजों को समालने में मदद भी किये जिस तरह इस मुश्किल परिस्तिति में हमारी देश की नारी शक्ति ने बड़े धैलिये के साथ परिवार को समाला परिस्तितियों को समाला है कोरोना के इस लड़ाई में हर परिवार के मात्रु शक्ति की बहुत बड़ी भूमी का रही है और उनका मैं जितना चिंजवाद को रूपना कम बहन और बेटियों का होसला और मैं समझता हूँ कि आत्मेंदिर भारत में एहम भूमी का हमारी माताय बहने निभाएगे मुझे प्रज़े विश्मास से आज विद्धक्षेतर में भी हमारी बेटियों की भागीदारी बढ़ रही है नए नए जो लेवर कोड बनाये हैं उसमें भी बेटियों के लिए हर सेक्टर में काम करने के लिए समान वेतन का हग दिया गया है मुद्रा युजना से सत्तर प्रतिशत सत्तर प्रतिशत जो लोन ली गई है वो हमारी बेहनों के द्वारा ली गई है यहनि एक प्रजारते यह इडिशन करीब साथ क्रोड महिलाओं के सभवागेता से साथ लाग से ज्यादा सेल्फ एल गुरूप आज आत्मने विभर भारत के प्रयासों को एक नई ताकत दे रहे हैं भारत की युवाशक्ति पर हम जितना जोर लगाएंगे हम जितने अवसर उनको देंगे लेकिन उसकी स्विकृति जिस प्रकार से देश में हुई है एक नया विश्वास पदा किया है और मुझे विश्वास है कि ये नई राष्टिय शिक्षा निती हमारे देश के लिए एक नए तरीके से पढ़ने का स्विचार अगव है हमारा MS MS सेक्टर रोजगार के सबसे ज़्यादा आउसर MS MS सेक्टर को मिल रहे हैं और जब करोना काल में जो स्टिमूलेस की बात हुई उसमें भी MS MS पर पूरा ध्यान दिया गया और उसी का प्रणाम है कि आर्थिक रिकवरी में आज हमारे MS MS बहुत बड़ी भूमी का निभा रहे हैं और हम इसको आगे बढ़ा रहे हैं ही हम लोग प्रारम से सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास का मंत्रह ने करके चल रहा है और उसी का प्रणाम है कि नौर्थ इस्टो या नगसल प्रफार्वूक्षेत्र दिरे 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 वहां हमारी समस्याएं कम होती जा और समय से कम होने के कारण सूख और शांती का आउसर पैदा होने के कारण विकास की मुख्य धारा में ये हमारे सभी साथियों को आने का आउसर मिल रहा है अब भारत के उज्वल भविश में इस्टन इंडिया बहुत बड़ी भूमी का निभाएगा ये मैं साब देख रहा उपयोग न करना ये गुलाब नभी जी की विशेस्ता रही है और मैं मानता हूं कि हम सभी जो शांसदगन हैं उन्होंने उनसे शिखने ये सी चीज है और इसलिए मैं उनका आधर भी करता हूं और उन्होंने जम्मु कश्मीर में जो चुना हुए उसकी तारीब की उन्हों का उन्होंने ये भी कहा कि मेरे दिल में जम्मु कश्मीर विशेस और स्वाभाविक भी है उनके दिल में यह हो ना पूरे हिंदुस्तान के दिल में जम्मु कश्मीर उसी भाव से भाव से भाव पड़ा हुआ है जम्मु कश्मीर आत्मन निर्भर बनेगा उस दिशा में हम महां पंचायत के चुना हुए BDC के चुना हुए DDC के चुना हुए और इन सब के सराना गुलाम नभी जी ने की है इस प्रसुंसा के लिए मैं आपका बहुत आभारी हूं लेकिन मुझे डर लगता है आपने प्रसुंसा की मुझे विश्वास है कि आपकी पार्टी वाले इसको उचित स्पिरिट में लेंगे गलती से G23 की राय मान करके उल्टा लगर दे आदने सबाबति महोदाई करोना के चुनावति प्रुण दौर में सीमा पर भी चुनावति देने की कोशिश हुई है हमारे वीर जवानों के होसले और कुशलता ने सटिक जवाब दिया है मुश्किल परिस्तितियों में भी हमारे जवान डट करके खड़े रहे तमाम साथियों ने हमारे जवानों के शावरियों के सराना की है मैं उनका अभारी हूं लसी पर जो स्थिति बनी है उस पर भारत का रूप बहुत स्पष्ठ है और तेश उसको भली भाती देख भी रहा है और गर्व भी कर रहा है बौडर इंफ्रसेक्टर और बौडर सिकुरिटर को लेकर हमारी प्रतिविद्धता में किसी प्रकार की धील आने का सवाल ही नहीं होता है गुंजाइस ही नहीं है और जो लोग हमारा लालन पालन और हमारे विचारों का हमारा उच्छे देखते हैं वो कभी इस विशे में हमें सवाली नहीं करेंगे उनको मालूम है हम इसके लिए डटे हुए रहने वाले लोग है अर इसलिए हम इन विशों में कहीं पर भी पीछे नहीं है आदर्निय सभापती जी इस सदन्द की उत्नम चर्चा के लिए मैं सब का धन्यवाद करते हुए आखिर मैं एक मंत्र का उलेक करते हुए अपनी वाणी को मैं गराम दूँगा हमारे हाँ वेदों में एक महान विचार प्राप्त होता है वो हम सब के लिए 130 करोर देश वास्यों के लिए इस मंत्र अपने आप में बहुत बड़ी प्रेणा है वेदों का इस मंत्र कहता है अयूतो अहम अयूतो में आत्मा अयूतो अहम अयूतो में आत्मा अयूतम में चक्षु हो अयूतम स्रोत्रम अयूतो अहम अयूतो में आत्मा अयूतम में चक्षु हो अयूतम स्रोत्रम यानि मैं एक नहीं हूँ, मैं अकेला नहीं हूँ, मैं अपने साथ करोडों मानवों को देखता हूँ, अनुभव करता हूँ इसलिए मेरी आत्मिक शक्ती करोडों की है, मेरे साथ करोडों की द्रश्टी है, मेरे साथ करोडों की स्रवन शक्ती, कर्म शक्ती भी है अधानिय सभापती जी, बेदों की इसी भावना से, इसी चेतना से, 130 करोड से इधिक देश्वास्चियों वारा भारत, सब को साथ लेकर के आगे बढ़ रहा है आज 130 करोड देश्वास्चों के सपने, आज हिंदुस्तान के सपने, आज 130 करोड देश्वास्चों की आकांख्षा है, इस देश की आकांख्षा है आज 130 करोड देश्वास्चों का भविष भारत के उजवल भविष की गारंटी है, और इसलिए आज जब देश नीतिया बना रहा है, प्रयास कर रहा है, तो वो केवल ततकानिन हाली लाग के लिए नहीं, लेकिन एक लंबे दुरगामी और 2047 में देश जब आजादी का शत पूरा करने में अवश्य सफल होंगे, मैं फिर एक बार आधर राश्पती जी के वदन के लिए, मैं उनका आधर पूर्वक धन्यवाद करते हुए, उनका अभिन्दन करते हुए, सदन में भी जिस तरह चर्चा हुई, और मैं सच बताता हूँ, चर्चा का स्तर भी अच्छ यह ठीक है, किसे कितने लाब होते हैं, मुझ पर भी कितना हमला हुआ, हर प्रकार से जो भी कहां जा सकता है, कहां, देंकि मुझे बहुत आनंद हुआ, कि मैं कम से कम आपके काम तो आया, देखिए, आपके बन में एक तो कॉरोना के कारण ज्यादा जाना ना होता नहीं होगा, फसे रहते होंगे, और घर में भी फिच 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 रखती होगी, अब इतना गुस्सा यहां निकाल दिया, तो आपका मन कितना हलका होगा, आप घर के अंदर कितनी खुशी चैन से स हमें भी ताते होंगे, तो यह आनंद जो आपको मिला है, इसके लिए मैं काम आया, यह भी मैं अपना सवभागे मानता हूँ, और मैं चाहूंगा, यह आनंद लगातार लेते रहिए, चर्चा करते रहिए, लगातार चर्चा करते रहिए, सदन को जीवन्त बनायते रखिए मोदी हैं मोका लीजिए, बहुत बहुत धन्यवाद